हेलो दोस्तों, जो ज्योति किचन फूड में देखिए, हम अपना घर के बाहर जो गार्डन है छोटा सा, उसे हम दिखा रहे हैं आप सबको। गार्डन का वीडियो बनाएँगे आज। देखिए, हमारा ऐसे घर से हम बाहर निकल रहे हैं, ये हमारा जाली का गेट है, हम जाली का गेट खोल दिए हैं, बाहर हम निकल रहे हैं। ये हमारा आगे सीट डला हुआ है, स्टोर बना रखे हैं सीट डाल के। ये देखिए, ये हमारे साइड में फर्श के किनारे इधर मिट्टी है, मिट्टी में हम देखिए ये फूल लगाए हुए हैं। देखिए ये फूल का नाम नहीं पता, पर फूल खिला हुआ है। और देखिए गुलाब भी बहुत सारे हमारे घर में लगे हुए हैं। बाहर देखिए गुलाब मुझे बहुत पसंद है, इसीलिए हम गुलाब लगा के रखते हैं। देखिए ये सब गुलाबी वाला ही गुलाब है। देखिए सारे खिले हुए हैं, आजकल गुलाब बहुत ज़्यादा खिलता है। और हम सरकारी क्वार्टर में रहते हैं हरिद्वार में। और देखिए बहुत सारे आगे पीछे जगह है, आगे से लेके पीछे तक जगह, बीच में क्वार्टर बने हुए हैं और आगे पीछे सब जगह जगह छोड़ा हुआ है। देखिए हम दिखा रहे हैं सब में हमारे गुलाब का फूल है। देखिए तार हम दिखा रहे हैं पकड़ के, तार के उस तरफ हमारे दूसरे को घर है, मतलब दूसरे का क्वार्टर है हमारे पड़ोसी का। देखिए उनके घर में आम का एक छोटा सा पेड़ है और आम का टहनी मेरे तरफ भी आया हुआ है और इसमें मोजर भी आ गए हैं। देखिए और ये देखिए हमारे क्यारी में प्याज है और घास भी बहुत ज़्यादा है। हम आजकल कुछ भी काम नहीं कर रहे, घास उस नहीं निकाल रहे हैं। और देखिए ये सो प्लांट है। ये देखिए बीच में ये रास्ता जो जा रहा है, ये मेन गेट की तरफ जा रहा है। इस रास्ते से हम बाहर भी निकल जाते हैं। बाहर निकलेंगे तो सीधे सड़क पे हम जाएंगे। ये देखिए गेंदे का पौधे टूट गए हैं, हवा और बारिश हुआ है तो इसकी वजह से टूट गए। देखिए इधर प्याज लहसुन है और वो जो तार दिख रहा है उसके बगल में भी हमारे एक पड़ोसी का घर है, वो लेकिन क्वार्टर खाली है, वो अपने मकान में चले गए हैं। ये देखिए वाइट वाला फूल है हमारे गेट के पास जो बाढ़ लगा हुआ है, ऐसी तार से घेर के और बाढ़ लगा देते हैं तो दीवार जैसा हो जाता है, तो बाहर के लोग नहीं दिखते हैं। देखिए और ये मेन गेट है, ये गेट खोल के फिर हम सड़क पे जाते हैं बाहर को। और देखिए इसमें क्वार्टरों में कितने ज़्यादा आम के पेड़ हैं, आम का अमरूद का, हर चीज़ का पेड़ मिलेगा। देखिए कितने मोजर आ रखे हैं। सड़क के उस तरफ भी जो क्वार्टर हैं उनमें भी सारे आम का पेड़ दिख रहे होंगे आपको। देखिए हमारे ये दोनों तरफ पड़ोसी को आम का पेड़ है। देखिए इधर भी खूब आम में मोजर आ गए हैं। ये देखिए हमारे सो प्लांट है क्यारी में, किनारे किनारे हम लगा दिए हैं। उधर बीच में ईंट से ईंट से घेर के किनारे हमारे फूल पौधे हैं और बीच में उधर प्याज का है। ये देखिए सो प्लांट एक गमले में है।
सीट के बाहर हम रख दिए हैं। ये देखिए, जैसे गेट से हम बाहर निकलते हैं, हमारा सीट डला हुआ है। इसमें हम चिड़िया का जो ये खाना, जो चिड़िया के दाना के लिए हम मंगाए थे फ्लिपकार्ट से, उसको हमने यहाँ टांग दिया है। लेकिन अभी चिड़िया देखा नहीं है, चिड़िया नहीं आ रहे। नीचे हम पानी रखते हैं, उसमें तो चिड़िया आके पी के जाता है, लेकिन ऊपर दाना नहीं खाने आता है। देखिए ये एक घास है, घास को भी हमने लगा दिया है गमले में, उसको छटिंग करते हैं, फिर बढ़ जाता है। ये लौंग का पेड़ है, अभी लौंग तो नहीं फला है, लेकिन अब देखते हैं लौंग का पेड़ कह के दिया है। खुशबू पर लौंग की तरह ही आता है इसके पत्ते से। ये देखिए हमारा लहसुन लगा हुआ है गार्डन में, मतलब आगे पीछे बहुत सारा क्यारी है। हमारा लहसुन होता है, प्याज होता है, चौलाई होता है, लाल हरा सब होता है। सरसों भी काफ़ी सारे निकले हैं। राई जो छोटी वाली राई, बनारसी राई होता है, उसने हम बोए थे तो पत्ते खाने के बाद जो फर गया है उसको हम निकाले हैं, करीब एक डेढ़ किलो निकल गया है राई। ये देखिए पीला हमारा गुलाब है, गमले में लगा हुआ है, अभी खिला हुआ है तीन, और कली भी है, चार पांच कली आ रखे हैं। ये ऐसे सो प्लांट है कि इसमें भी छोटी छोटी नीली सी फूल खिलती है। ये देखिए घर के बाहर हम सब एक लाइन से ऐसे लगा दिए हैं। देखिए सो प्लांट है, इसमें पत्ते झड़ गए हैं सो प्लांट में, लेकिन पत्ते निकलने लग गए हैं। और देखिए साइड में हमारे इधर ना हम इसमें पान के पत्ते भी गमले में लगाए हुए हैं। तो पान के पत्ते में भी पिछले साल तो बहुत ज़्यादा पत्ता था, लेकिन इस बार थोड़ा कम है। गर्मियों में पत्ते सूख गए थे, मतलब ठंड से पत्ते सूख गए थे, सॉरी गर्मियों में नहीं, ठंड से पत्ते सूख गए थे। अब गर्मियों में पत्ते निकल निकलेंगे, इसमें निकल रहे हैं छोटे छोटे। ये देखिए पूजा के लिए सब हमारे अगल बगल वाले ले भी जाते हैं पान के पत्ते। पान के पत्ते के सामने ऊपर हम चिड़िया का घोंसला लगाएं, लेकिन चिड़िया अभी उसमें नहीं आ रही है। ये देखिए फिर इसे हम पीछे जा रहे हैं, आगे से ऐसे निकले हैं, अब पीछे हम ऐसे जा रहे हैं। पीछे हमारे दो लीची का पेड़ है। ये देखिए ये छोटा सा गेंदा के पौधे जम के यहीं पे फूल खिल गया है इसमें पीला सा, और ये छोटा वाला बहुत अच्छा लगता है पीला पीला। ये दूर से देखने में आपको अच्छा नहीं लग रहा होगा। देखिए प्याज है, ये सब प्याज है लगा हुआ क्यारी में, चार पांच क्यारी में तो प्याज प्याज है। इधर जगह भी खाली है, इधर हम हल्दी बोते हैं, लेकिन हल्दी का सीजन अभी नहीं आया, हल्दी निकल गया है हमारा। और ये देखिए लीची का पेड़ है, ये हमारे पड़ोस में है पेड़, लेकिन तार से हमारे तरफ आ रखे हैं, तो हम इधर का हम ही लीची खाते हैं। और देखिए वो पीछे जो घर दिख रहे होंगे वो पीछे वालों के हैं, तो पीछे से पूरा घेरा हुआ है, उन अपना उधर से घेर लिए हैं। ये देखिए अब गमले में हमारा गेंदे का फूल जम गया था, इसी में छोड़ दिए हैं। ये देखिए राई हम निकाल दिए हैं, जो राई बता रहे थे आपको वो राई हम अब झाड़ेंगे, इसको झाड़ के रखेंगे। ये देखिए नारंगी का पेड़ है, इसमें एक सिर्फ नारंगी लगा है, इस बार नारंगी नहीं लगा, नहीं तो बहुत लगते थे। इस बार नए पत्ते आ गए क्योंकि टहनी छटिंग कर दिए थे तो नए पत्ते निकले आए हैं। ये हमारा लीची का पेड़ है, देखिए हमारा घर का पीछे जो क्यारी है उसमें लीची का पेड़ लगाए थे।
तो पाँच छः साल हो गया है, तीन चार साल से फलने भी लग गया है लीची। ये नींबू का पेड़ है, इधर गमले हैं एक लाइन से तीन चार, एक में तुलसी का पौधे हैं, ये सो प्लांट का है। और इधर देखिए क्यारी में भी हमने सो प्लांट लगा रखे हैं। ये देखिए, ये आगे का जो क्यारी है उसमें छोटे छोटे हम गेंदे के पौधे लगाए हुए हैं, तो खिल खिल गए हैं फूल। ये आगे का है, दोनों तरफ़ क्यारी है, बीच में जाने का रास्ता है, घर से बाहर जाने का ही गेट का है। देखिए उधर हम प्याज लगाए हुए हैं, लेकिन प्याज में बहुत घास है, बंदर आता है तो बहुत खाता भी है, प्याज निकाल निकाल के खाते रहता है बंदर। और घास भी बहुत ज़्यादा हो गया है, टाइम नहीं मिल रहा है निकालने के लिए, तो हम नहीं जाते हैं आजकल क्यारी में, ऐसी घास लगा हुआ है बहुत सारा। देखिए हम क्यारी में से बथुआ निकाल लेते हैं, हमारे बथुआ भी बहुत जमते हैं क्यारी में, बहुत ज़्यादा बथुआ है। अब हम बथुआ के रायता बना के भी दिखाएँगे आपको। ताज़ा हम बथुआ निकाल लेते हैं क्यारी में से, थोड़ा सा ही निकालेंगे, ज़्यादा नहीं, बहुत ज़्यादा है। हर क्यारी में ही बथुआ जमा हुआ, लेकिन हम थोड़ा सा निकाल लेते हैं। इधर से भी है, इधर से भी, इधर वाले क्यारी जो है इसमें भी प्याज और लहसुन है। लहसुन तो बड़ा हो गया है, प्याज अभी छोटा है, तो उसमें से भी थोड़ा सा हम बथुआ ले लेते हैं, ज़्यादा नहीं लेंगे। एक मुट्ठी बथुआ लाएंगे और उसका फिर हम रायता आपको बना के दिखाएंगे बथुआ के। आप हमारे वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहिएगा, देखिएगा हम अपना पूरा घर के बाहर जो गार्डन है हम पूरा वीडियो बना के आपको दिखा रहे हैं। ये देखिए हमारा ये जो जा रहा है फर्श है, दोनों तरफ क्यारी है। ये गेट हम खोलें तो ये सीधे सड़क पे जाता है, सड़क पे गेट खुल गया हमारा। और सड़क के उस तरफ भी क्वार्टर बने हुए हैं, सरकारी क्वार्टर सब है देखिए। और बहुत ज़्यादा इसमें पेड़ पौधे हैं, बहुत ज़्यादा आपको जंगल ही दिखेगा वीडियो में, आपको जंगल ही दिख रहा होगा सब जगह से। बीच में क्वार्टर बना दिया है, चारों तरफ सबका जगह दे दिया है, आगे पीछे अपना कुछ भी उसमें बो सकते हैं, धनिया पालक मेथी जो बोना है आप बोइए। हमारे पास भी धनिया लहसुन पालक सब था, लेकिन अब सिर्फ प्याज और लहसुन है। हल्दी भी निकल गया है, अब गर्मियों में फिर हल्दी लगेगी, मई के महीने में लगेगा लगेगा हल्दी। ये देखिए वो दूसरे क्वार्टर से दिख रहा होगा आपको, उसमें भी आम के पेड़ है। इधर वाले भी पड़ोसी में हमारे आम का पेड़ है, हमारे में सिर्फ लीची या नींबू है। और अमरूद था उस उसको हमने काट दिया क्योंकि बंदर छोड़ता नहीं था, अमरूद पेड़ काट दिया हमने। देखिए चलिए बथुआ को धो के अच्छे से साफ़ करके हम पत्ते को तोड़ लेते हैं और फिर इसको हम बॉयल करेंगे।
देखिए हम ऐसे पत्ते को खाली पत्ते ले लेते हैं, टहनियाँ नहीं लेंगे। अब इसको हम थोड़ा सा बॉयल कर लेंगे, हल्का सा नमक डाल के। और उसके बाद हम मिनी मिक्सर में हम मिक्स, मिनी चॉपर में हम इसको बारीक कर लेंगे। मिक्सी में नहीं पीसेंगे, मिक्सी में तो पेस्ट बन जाएगा। चाहे आप सील पे पीस भी सकते हैं, ज़्यादा बारीक नहीं, थोड़ा दरदरा सा। लेकिन मिक्सी में तो एकदम चटनी बन जाता है, इसलिए हम चॉपर में ही इसको बारीक कर लेंगे। मिनी चॉपर जो हमने रखी हुई है, उसी में हम बारीक कर लेंगे उबालने के बाद। उबालने के बाद छन्नी में छान देंगे अच्छे से, पानी बिल्कुल निकाल लेंगे। उसके बाद हम मिनी चॉपर में चॉप कर लेंगे इसको, पीस लेंगे। और उसके बाद हम जीरा पीस के रखे हुए हैं, जीरा, काली मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्च डालेंगे। देखिए हम कढ़ाई में डाल देते हैं इसको, धो के साफ़ कर लिए हैं। और उसके बाद थोड़ा सा पानी या थोड़ा सा नमक डाल देंगे और उसको उबलने देंगे। करीब दो मिनट तक, ज़्यादा नहीं, दो मिनट तक उबल जाए। थोड़ा सा नमक हल्का सा डाल देंगे और पानी थोड़ा सा एक कटोरी डाल देंगे। देखिए हम थोड़ा सा नमक डाल दिए हैं और पानी एक कटोरी डाल देंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद। देखिए उबल गया है, हम ठंडा पानी में डाल देते हैं निकाल के। हम कढ़ाई में से फ्राई पैन में कर लिए थे क्योंकि हम हमको कढ़ाई में ना सब्ज़ी बनाना था, इसलिए हम कढ़ाई में से निकाल दिए थे। फ्राई पैन में उबाल लिए हैं और उसके बाद देखिए हम ठंडा पानी में डाल देते हैं और उसके बाद फिर हम छन्नी से छान के पानी बिल्कुल निकाल के उसके बाद हम चॉपर में देखिए घुमा लेंगे। देखिए मिनी चॉपर है हमारा, इसमें डाल के हम थोड़ा बारीक कर लेंगे, थोड़ा दरदरा पीस जाएगा इसमें। देखिए उसके बाद थोड़ा सा हम धनिया पत्ता ऊपर से डालेंगे। ये देखिए और टेस्टी बना है बथुआ के बथुआ के रायता। आप भी ऐसे ही बना के देखिए एक बार, ट्राई कीजिएगा, ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत टेस्टी लग रहा था। ये देखिए हम बाज़ार से छाछ लेके आए हैं, जो मट्ठा आता है पैकेट वाला, अमूल का, वो हम ले लिए हैं क्योंकि हम दही नहीं जमाए हुए थे। अचानक ही मेरा प्रोग्राम बन गया बथुआ के रायता बनाने का। तो ये देखिए हमारे पास ही पैकेट पड़ा हुआ था, हमारे फ्रिज में रखा हुआ था पैकेट पहले से ही, तो हम उसको ले लिए हैं। और अगर आपके पास दही है तो उसको अच्छे तरीके से फेंट के और थोड़ा पतला बना लीजिएगा, क्योंकि रायता गाढ़ा तो अच्छा लगता नहीं है, थोड़ा पतला ही अच्छा लगता है। ये देखिए हमारा चॉपर में अच्छे से चॉप हो गया है। अब इसको हम डाल देते हैं। देखिए चटनी जैसा नहीं बना है, चटनी जैसा जो बन जाता है वो अच्छा नहीं लगता है। और इसी तरीके से बनाएँगे तो टेस्टी लगता है बथुआ के पराठ, बथुआ के, सॉरी, बथुआ के रायता। ये देखिए और इस पर हम धनिया पत्ता थोड़ा सा डाल देंगे, थोड़ा सा कद्दूकस किया हुआ अदरक है।
देखिए अब धनिया पत्ता हम थोड़ा सा डाल दिए हैं। और इसमें काली मिर्च और जीरा के पाउडर है, भून के हम पीस के रखते हैं, डब्बे में हम रखे हुए हैं। हमारा पहले से रखा हुआ है जीरा पाउडर, हम उसको डाल देते हैं। भुना हुआ जीरा डालिएगा, कच्चा जीरा के पाउडर नहीं। ये देखिए थोड़ा सा हम लाल मिर्च तीखा के लिए डाल देते हैं। दो चुटकी मिर्च डाले हैं, ज़्यादा नहीं, ज़्यादा तीखा नहीं, हल्का सा। और देखिए अब हम जीरा और काली मिर्च के जो पाउडर बना के रखे हुए हैं उसको हम डाल देते हैं। ये देखिए जीरा पाउडर है हमारा, काली मिर्च और जीरा के पाउडर हमने बनाया हुआ है, उसको हमने डाल दिया। और एक फ्राई पैन रखेंगे गैस पे, तड़का पैन, सॉरी फ्राई पैन नहीं, तड़का पैन रखेंगे गैस पे। और ये देखिए नमक स्वाद के अनुसार हम डाल देंगे। और एक गैस पे हम तड़का पैन रखेंगे और उसमें थोड़ा सा जीरा, थोड़ा सा आधा चम्मच तेल डालेंगे, सरसों का या रिफाइंड कुछ भी डाल सकते हैं। और उसके बाद उसमें हम ये जीरा डालेंगे, आधा चम्मच, छोटी चम्मच से आधा चम्मच जीरा डालेंगे और सरसों डालेंगे, राई सरसों कुछ भी आप डाल सकते हैं, हम राई डाले हैं। ये देखिए हमने आधा चम्मच के करीब तेल ले लिया है, आधा से एक चम्मच। और इसमें हम थोड़ा सा जीरा डाल देंगे और थोड़ी सी राई डालेंगे। और जब तड़कने लग जाएगा जीरा और राई तो हम इस रायते में डाल देंगे ऊपर से। रायते को हम तड़का लगाएँगे। देखिए हम राई ले लिए हैं, जीरा को हम डाल दिए हैं और अब इसमें हम राई डाल देते हैं थोड़ा सा। ये देखिए आधी चम्मच हमने राई डाल दिया है। ये देखिए, और ये अच्छे से जब चटक जाए उसके बाद हम रायता में डाल देंगे ऊपर से। हमारा रायता बनके तैयार हो गया है। देखिए चटक गया है जीरा और राई, हम इसको ऊपर से डाल देते हैं। देखिए हमारा रायता तैयार हो गया है बनके। देखिए इस तरीके से आप बना के एक बार ज़रूर देखिएगा, बहुत टेस्टी लग रहा था रायता खाने में भी। अब हमें कमेंट करके भी आप सब बता सकते हैं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। धन्यवाद।